आज हम बात करने वाले हैं उत्राखंड की पांच ऐसी जगाओं के बारे में जो वीकेंड में घूमने के लिए बेस्ट है पहले नमबर पे आता है चकराता दिल्ली से मात्र 300 किलोमीटर की दूरी पे स्थित ये एक छोटा सा हिल स्टेशन है यहां आप टाइगर वाटरफॉल जा सकते हैं और यह भारत का हाईयस डारेक्ट वाटरफॉल भी है और इसके बाद आप चिर्मिरी टॉप जा सकते हैं जो की संसेट व्यूज के लिए परफेक्ट स्पॉट नमबर दो पे आता है ओली यह दिल्ली से एराउंड 480 किलोमीटर की दूरी पे है ओली के सबसे फेमस जगा है चिनाब लेक जहां तक आप रोपवे से जा सकते हैं और इसका ही छोटा सा ट्रेक भी है जिसके थुरू आप लेक तक पहुंच सकते हैं यहां से आपको नंदा देवी पीक, हाथी गोड़ा पीक और पाल की पीक नजर आएंगी नंबर तीन पे आता है मुक्तेशवर, दिल्ली से 380 किलोमेटर की दूरी पे स्तित ये जगा फेमस है भगवान शिव के मंदिर से जहां माना जाता है भगवान शिव ने एक राक्षस की हत्या कर उसको मुक्ती प्राप्त कराई थी इसी के पास है चॉली की जाली, ये मुक्तेशवर टेंपल से करीब 200 मीटर के डिस्टेंस पे है जिसके लिए आपको एक छोटा सा ट्रेक करना पड़ता है और यहां से आप एडवेंचर एक्टिविटीज जैसे जिप लाइनिंग और रॉक क्लाइंबिंग भी कर सकते हैं इसके अलावा यहां भालुकर्ट वाटरफॉल है जिसके लिए आपको दो किलोमेटर की ट्रेक करके जंगल से होकर जाना पड़ता है नमबर चार पे आता है उकिमड यह दिल्ली से 400 किलोमेटर की दूरी पे है और इस तान पर बाबा केदारनात को सर्दियों में लाया जाता है तो अगर आप बाबा केदार के दर्शन करना चाहते हैं एकांत में तो यह सबसे उचत जगा है और इस जगा से आपको केदारनात और नीलकन पीक भी देखने को मिल जाएगी नंबर पांच पे आता है तुंगनात दिल्ली से 435 किलोमेटर की दूरी पर यह 12 जोतिल लिंगों में से एक तुंगनात मंदिर दुनिया का सबसे उची जगा पर श्थित शिव मंदिर है यहां पहुँशने के लिए आपको साड़े 3 किलोमेटर की ट्रेक करनी होती है और यह एप्रिल से नेवेंबर तक खुला रहता है ऐसी और इंफरमेटिव वीडियो और एडवेंचर टिप्स के लिए हमारे चैनल के सब्सक्राइब करना ना भूले